दुनिया में हस्बंड के लिए सबसे मुश्किल काम है अपनी मॉम और अपनी वाइफ के बीच बैलन्स बनाना लेकिन जब मॉम और वाइफ बना रही हो सेम डिश तब कैसे बैलन्स बनाएंगे मिस्टर हस्बंड आज यहाँ आने वाले हैं सेलेब्रिटी शेफ विकास सेट अपनी मॉम और अपनी वाइफ डॉली के साथ लेकिन जब मॉम और वाइफ बना रही हो सेम डिश हस्बं के लिए दिशिन आसान नहीं हर डिश में परफेक्शन की तलाश करने वाले शेफ विकास क्या यहाँ दोनों डिशिस के टेस्ट से पहचान पाएंगे किस ने बनाई है कौनसी दिश देखेंगे राइवल्स इन लॉ में अंटी जी विकास जी और डॉली जी इस प्लेशर तो हम यहाँ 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 दिल से बताई आपकी कौनसी फेवरिट टिश पेश की जाए मुझे ना कमल ककरी बुरी अच्छी लगती है अच्छा तंगार के कोफते बनाएं यह लोग साथ में कुछ ऐसा इंट्रस्टिंग राइस पेपरिशन बनाएं जिसमें शाहिन हो यह जिसमें चमको नाहीं का मोती पलाउं वेल्कम तो रिवल्स इन लॉग किचिन इस मेन्यू के लिए मैं आपको सिक्स्टी मिन्ट दोंगा ओके वान टू थ्री गो तो अगर आप आज नहीं जीतोगी विकास की पिटाई होगी क्या जीतोंगी तो मैं ही इसलिए इसलिए तरकार ने जीते हैं वो अच्छा खाना बनाती है जब ही वो हारेगी तो उसको बुरा लगेगा मैं चाहती हूँ कि यह कम्पीटिशन डॉली ही जीते जिसे सब फुष हो जाएंगे सारा त्यार कर दिया मैंने दुगार के कोईला गैस पे रखा उसको अच्छे से लाल हो गया पर एक टोरी में हमने वो डाला उपर काली मेर्च, लॉंग, दालचिनी डाली और उपर से घी डाला वाइल 5, 4, 3, 2, 1, stop! Now let's plate it or Vikas keep band pachne wali Let's have some fun at the tasting table So are you ready? Oh yes Okay So Tasting it's a part of my profession So I feel like as a chef if I taste it, it will be best So what do I say? Then I won't be disappointed when I decide the winner So the winner is this Kofta for me And we reveal your choice Wow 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 is wow Okay Congratulations, auntie ji Congratulations Congratulations Picklese jaisae khanne ka taste bada jata hai Waisae life mein khatti meati bato se pada hai piaar This is your host Vicky Ratnani Until we meet again, adios amigos Wais Hadi Fu Wais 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 K Gad 15 16 30 30 31 झाल झाल